दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम लोग पढ़ेंगे William shakespeare का एक प्ले द Tempest. इस पर मैं ऑलरेडी एक वीडियो बना चुका हूं, लेकिन वो वीडियो बहुत ही अच्छी थी दोस्तों। आपसे पहले मैंने जितनी भी वीडियोस बनाई है उसमें कहा है कि ये वीडियो में कमी थी, वो वीडियो में कमी थी, लेकिन ये वीडियो बहुत ही अच्छी थी, आपको ये समरी जरूर देखनी चाहिए। लेकिन इस वीडियो में मैं क्या बात करने वाला हूं आप गौर से सुनना। आपने Tempest को कई बार पढ़ा होगा, लेकिन आज जिस नजरिए से मैं इसको पढ़ाने जा रहा हूं, आज से पहले आपने shakespeare का Tempest कभी इस तरीके से नहीं पढ़ा होगा। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी है तो डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगी, पहले वो जाकर देखो। अब से पहले आपने shakespeare के Tempest को कई बार पढ़ा होगा दोस्तों, लेकिन इस वीडियो में मैं आपको वो नजरिया दिखाऊंगा, वो पॉइंट ऑफ व्यू दिखाऊंगा। मतलब हम लोग post colonial point of view से shakespeare का Tempest पढ़ेंगे। बहुत ही इंपॉर्टेंट है। चलिए शुरू करते हैं, मिलता हूं आपसे इस वीडियो के एंड में।
इस वीडियो को शुरू करने से पहले मैं आपको बता दूं कि अगर आप नेट की तैयारी कर रहे हो या फिर आप प्रोफेसरशिप करने जा रहे हो, मतलब पीएचडी करने जा रहे हो, और आपने कोई भी पोस्ट कॉलोनियलिज्म से रिलेटेड टॉपिक चूज कर लिया, तो आपको shakespeare का Tempest प्ले जो है इसको ठीक से तैयार करना पड़ेगा दोस्तों, क्योंकि ये मल्टी लेयर्ड प्ले माना जाता है। मतलब एक ऑनियन होता है, आपने प्याज देखा है, उसकी जैसे ही एक लेयर उतारोगे आप, उसके नीचे एक और लेयर आ जाएगी, फिर एक और लेयर उतारोगे तो एक और लेयर आ जाएगी। तो ऐसे ही मल्टी लेयर्ड प्ले माना जाता है इसको shakespeare का। मैं कोई भी बात हवा में नहीं करता दोस्तों, मैं बोल रहा हूँ कि ये बहुत इंपॉर्टेंट है तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है। ये वीडियो जब खत्म होगी तो आपको समझ में आ जाएगा क्यों है। एक क्रिटिक थे बहुत इंपॉर्टेंट, गैरी टेलर, इनका नाम नोट कर लो। उन्होंने इस प्ले के लिए लिखा है the valedictory culmination of Shakespeare's life. यानी shakespeare जब अपने लाइफ में आखिरी सोलो प्ले लिख रहे थे तो वो आखिरी सोलो प्ले था ये Tempest, क्योंकि इस वर्क को परफॉर्म करवाने के बाद में वो वापस स्ट्रेटफोर्ड अपन एवन चले गए थे। इस प्ले के अंदर एक मेन कैरेक्टर है प्रॉस्पेरो, उसकी आखिरी स्पीच से हमें ये अंदाज़ा लगता है कि shakespeare ने विदाई ले ली थी अपने करियर से, लेकिन टेक्निकली दो साल बाद में वापस आके टू नोबल किंग्समैन नाम के वर्क को लिखा जॉन फ्लेचर के साथ में इन्होंने, फिर हेनरी एट को लिखा, और माना जाता है shakespeare ने एक और प्ले लिखा था कार्डेनियो नाम का, जो प्ले खो गया शायद। खैर Tempest ऐसा मल्टी लेयर्ड प्ले है, मैंने आपको बताया ऑनियन की तरह ये प्ले है, जिसके लिए विलियम हैजलेट ने कहा था most original and perfect of Shakespeare's productions. आज हम इस वीडियो में इसको पोस्ट कॉलोनियल रीडिंग्स के हिसाब से पढ़ेंगे। चलिए मैं शुरू करता हूँ। इस कहानी का मेन कैरेक्टर है प्रॉस्पेरो, जो इस प्ले में जादू वादू करता है। अब देखो, जिस तरह का ये जादू दिखाता है, जिस तरीके के ये स्टंट्स करता है, ऐसे स्टंट्स रोमांटिक्स को बड़े पसंद आते थे। तो इसका कैरेक्टर अगर कोई पढ़ेगा तो रोमांटिक्स पढ़ेंगे। इसकी बेटी है मिरांडा। मिरांडा जो अपने बाप के साथ में रहती है, उसने अपने बाप के अलावा किसी मर्द को नहीं देखा। पूरी अपनी लाइफ के अंदर एक आइलैंड पर उस लड़की ने अपनी ज़िंदगी काट दी, ठीक है। तो इस कैरेक्टर को फेमिनिस्ट बहुत अच्छा पढ़ेंगे। फेमिनिस्ट पॉइंट ऑफ व्यू से अगर कोई इस प्ले को पढ़ रहा होगा तो ये मिरांडा का कैरेक्टर उसे बहुत अट्रैक्ट करेगा। नेक्स्ट है कैलिबन का कैरेक्टर, जो इनके साथ में रहता है, एक जंगली है। आई मीन ये कैरेक्टर जो है प्रॉस्पेरो का गुलाम है।
और एक और गुलाम है इसकी, एक स्पिरिट है एरियल, ठीक है, उसका रोल हटा देते हैं, लेकिन कैनिबल के कैरेक्टर को हर पोस्ट कॉलोनियल स्टडी करेगा। चलिए मैं आगे बढ़ता हूं और आपको बताता हूं इसकी स्टोरी कैसे शुरू होती है। मैं इस कहानी को पोस्ट कॉलोनियल नजरिए से समझाने की कोशिश करूंगा, गौर से सुनना दोस्तों। ये जो प्रॉस्पेरो है, ये एक जगह का राजा था, उस जगह का नाम था मिलान। मिलान का किंग था, लेकिन पढ़ने लिखने में बहुत इंटरेस्ट था इसका। इसकी वजह से इसका भाई था, उसने इसको वहां से निकाल दिया, धोखा दे दिया मतलब इसके भाई ने इसको। तो ये अपनी तीन साल की, चार साल की छोटी बच्ची को लेकर, जिसका नाम था मिरांडा, इस आइलैंड पर आ जाता है। अब वहां से निकलते वक्त एक गोंजेलो नाम के बूढ़े सर्वेंट ने, मतलब गोंजेलो नाम के बूढ़े आदमी ने इसकी मदद की थी। जब ये वहां से निकला, इसके धोखेबाज भाई ने इसको धोखा दे दिया। जब ये वहां से निकला तो निकलता हुआ दो तीन चीजें अपने साथ में लेके आया। एक तो नाव, जिसके जरिए, बोट के जरिए ये यहाँ पर आया इस आइलैंड पर। दूसरा फूड, खाने को कोई चीज़, और तीसरी थी इसकी बुक्स। बुक्स बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है दोस्तों, जिसके जरिए आने वाले टाइम पर इसको बहुत सारी नॉलेज मिलने वाली है। ये बुक्स इसको बहुत काम आने वाली थी। अब ये एक आइलैंड पर पहुंचा, वो आइलैंड डेजर्टेड नहीं था, मतलब ये जिस आइलैंड पर पहुंचा उस आइलैंड पर ऑलरेडी एक विच साइकोरेक्स राज करती थी। विच का मतलब एक चुड़ैल थी साइकोरेक्स। जैसे हमारे यहाँ पर अंग्रेज, डच, फ्रेंच लोग आए थे हमारे इंडिया में और भी अफ्रीकन कंट्रीज़ में या फिर कोई भी ईस्ट की कंट्रीज़ में डच, फ्रेंच और अंग्रेज़ लोग आए थे, पहले वो हमारे इंडिया के बारे में जानते नहीं थे। वो जैसे ही यहाँ पर आए तो उन्होंने देखा कि यहाँ पर तो ऑलरेडी बहुत सारे लोग रहते हैं, ठीक है। वैसे ही प्रॉस्पेरो जब उस आइलैंड पर जाता है तो देखता है कि वहाँ पर एक विच थी साइकोरेक्स, वो ऑलरेडी वहाँ पर राज करती थी। तो ये वहाँ पर एक आउटसाइडर की तरह पहुंचा। अब साइकोरेक्स जो ऑलरेडी अपने बेटे कैलिबन के साथ यहाँ पर रहती थी, साइकोरेक्स का बेटा था कैलिबन, ओके। तो बहुत सारे लोग ये गलतफहमी में रहते हैं जब वो समरी पढ़ते हैं, डायरेक्टली प्रॉस्पेरो ने जाकर साइकोरेक्स को मार दिया। नहीं, वो यहाँ पर आया, साइकोरेक्स से दोस्ती बनाई, उससे जादू सीखा, क्योंकि साइकोरेक्स को जादू आता था। पढ़ने लिखने में बड़ा इंटरेस्ट बताया था मैंने इसको, बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट था पढ़ने लिखने में, तो वो जादू सीखता है साइकोरेक्स से, और जादू सीखकर ये क्या करता है, साइकोरेक्स को ही मार देता है। जैसा अंग्रेज़ों ने हमारे साथ में किया, पहले यहाँ पर आए, यहाँ पर व्यापार समझा, हमसे व्यापार किया, फिर हमारी कमियों को जाना, हमारे अंदर यूनिटी नहीं है इस बात को समझा कि हम आपस में लड़ते रहते हैं, ये चीज़ समझ गए थे ये लोग, फिर हम पे कंट्रोल करने लगे। तो ये जो प्रॉस्पेरो आया इस आइलैंड पर, फिर आकर इन्हीं लोगों से, इस साइकोरेक्स से जादू सीखा, फिर इस आइलैंड का खुद ही मास्टर बन गया साइकोरेक्स को हराकर।
आप पहले किसी से कुछ सीखो फिर उसे हरा दो। दोस्तों इस चीज को पोस्ट कॉलोनियल स्टडीज में प्रॉस्पेरो कॉम्प्लेक्स कहा जाता है। क्या कहा जाता है? Prospero complex. अब जब प्रॉस्पेरो इस आइलैंड का मास्टर बन गया तो मास्टर बनने के बाद में सबसे पहला काम इसने क्या किया? वही किया जो अंग्रेजों ने यहां पर आकर किया था। सबसे पहला इसने काम किया कि आइलैंड को अपने हिसाब से मैनेज करने लगा। उसने साइकोरेक्स के बेटे को अपना गुलाम बना लिया, साइकोरेक्स को मारा और साइकोरेक्स के बेटे को अपना गुलाम बना लिया और उस पर अपनी इंग्लिश लैंग्वेज थोपनी चाहिए, मतलब उसको अपनी इंग्लिश लैंग्वेज सिखाने की कोशिश की। ब्रिटिशर्स ने भी यही किया था हमारे साथ में, अपनी इंग्लिश लैंग्वेज हमें सिखाने लगे थे। आपको अगर मैकॉलेज मिनट याद हो तो आपको सब कुछ समझ में आ जाएगा कि मैं क्या बात करने की कोशिश कर रहा हूँ। ठीक है, अगर आपने मैकॉलेज मिनट वाली वीडियो नहीं देखी है तो डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, अभी जाकर देख लीजिए। चलिए आगे बढ़ते हैं। और जो फर्स्ट वर्ड इसने कैनिबल को सिखाया, कैनिबल मैंने आपको बताया था साइकोरेक्स का बेटा था, उसको फर्स्ट वर्ड जो सिखाया वो था मास्टर। मतलब तुम मुझे मास्टर बोलो, मैं तुम्हारा दोस्त नहीं हूँ, यार नहीं हूँ, कंपेनियन नहीं हूँ, ओनली मास्टर, तुम मुझे मास्टर बोलोगे। अब ये दोस्त या यार वाली बात आप समझोगे जब आप पैसेज टू इंडिया पढ़ोगे। पैसेज टू इंडिया नोवेल के अंदर अच्छे से एक्सप्लेन किया हुआ है कि एक इंडियन और एक अंग्रेज कभी दोस्त नहीं बन सकते। रुडयार्ड किपलिंग भी बोलते थे ना, वाइट सुप्रीमेसी हमको भेजा ही इसलिए गया है ताकि हम इन अनसिविलाइज्ड लोगों को सिविलाइज कर सकें। क्योंकि कैनिबल प्रॉस्पेरो का गुलाम है तो कैनिबल को वो सब कुछ करना पड़ रहा था जो भी प्रॉस्पेरो उसे करने के लिए कहता था, क्योंकि प्रॉस्पेरो के पास में हथियार थे, जैसा कि अंग्रेजों के पास में हथियार थे। उसके हथियार क्या थे? प्रॉस्पेरो के पास में कोई ऐसा कोई बंदूक वाला हथियार नहीं था, उसके पास में था मैजिक, लर्निंग और दूसरी चीजें जो कैनिबल ने अपनी मां साइकोरेक्स से कभी नहीं सीखी थी, जो चीजें वो ये आउटसाइडर आया और उससे सीख गया। किससे? साइकोरेक्स से सीख गया और इसी को ही कंट्रोल करने लगा। कैनिबल अब गुलाम बन चुका था क्योंकि उसमें दिमाग नहीं था, वो अपनी माँ से काफी सारी चीजें सीख सकता था लेकिन उसने सीखी नहीं। वो अब प्रॉस्पेरो और उसकी बेटी के लिए वो सब कुछ करता था जो एक गुलाम करता है, जैसे जंगल से लकड़ियां काट के लेके आना, घर साफ कर देना। और ये सब करते करते कैनिबल की कहीं ना कहीं एक चाह थी कि वो प्रॉस्पेरो की बेटी को, मिरांडा को पाले, फिजिकली भी, और एक तरीके से वो चाहता था कि उसे वो पाले। एक दो बार उसने रेप करने की भी कोशिश की है इस प्ले में मिरांडा का। लेकिन आप मुझे बताओ, क्या ये पॉसिबल है कि कोई कॉलोनाइजर अपनी बेटी की शादी किसी कॉलोनाइजर से कर दे? नो, कि वो दोनों बाप बेटी उसे सेवेज मानते थे। सेवेज वर्ड यूज किया जाता है कोई जंगली के लिए कि ये हमारे लेवल का नहीं है, लेकिन हम इसे मार भी नहीं सकते क्योंकि ये हमारे सारे काम करता है। अब सोचो, प्रॉस्पेरो चाहता तो कैलिबन को उसकी माँ साइकोरेक्स के साथ में ही मार देता, लेकिन उसने नहीं मारा। क्यों? क्योंकि उसके मन में दया आ गई। ऐसा बिल्कुल नहीं है, उसके मन में दया नहीं थी, बल्कि उसे फ्री में एक गुलाम मिल रहा था। अगर वो मर जाता तो उन्हें फ्री का नौकर कहाँ से मिलता? वो सारे काम इन्हें खुद ही करने पड़ते जो कैलिबन अभी इनके लिए कर रहा है। आप समझ रहे हो ना? सारा पोस्ट कॉलोनियल रिलेशन बता रहा हूं मैं आपको।
क्योंकि दोस्तों जो भी इस प्ले को पढ़ता है ना, उसे प्रॉस्पेरो के साथ में बड़ी सिंपैथी होती है कि प्रॉस्पेरो के साथ में बहुत गलत हो गया, प्रॉस्पेरो के साथ में बहुत गलत हो गया, उसके भाई ने उसे धोखा देकर निकाल दिया, उसे यहाँ पर आइलैंड पर आकर रहना पड़ रहा है। लेकिन आप कभी ये सोचते हो कि कैनिबल के साथ में कितना गलत हुआ? वो भी अपनी माँ के साथ में इस आइलैंड पर रहता था, कोई आउटसाइडर आकर उस पर कंट्रोल करने लगा, उसे उस आउटसाइडर के ऐसे ऐसे काम करने पड़ रहे हैं, तो क्या ये, ये सही है? आप देखना इस प्ले में कैनिबल जिस तरीके के डायलॉग्स मारता है ना, वो डेस्परेटली इस प्रॉस्पेरो से छुटकारा चाहता है। प्रॉस्पेरो ने जो उसको इंग्लिश लैंग्वेज सिखाई थी ना दोस्तों, कैनिबल इंग्लिश लैंग्वेज सीखने के बाद में प्रॉस्पेरो को क्या बोलता है कि मास्टर आपने मुझे अपनी लैंग्वेज सिखाई, now I know how to curse you, कि मुझे अब आता है कि कैसे आपको कर्स करना है, आपने मुझे अपनी लैंग्वेज सिखाई, मैं आपकी लैंग्वेज में आपको कर्स करूंगा, बद्दुआ दूंगा। इस चीज से हम क्या कनेक्ट कर सकते हैं? पोस्ट कॉलोनियल राइटर्स क्या करते थे? इंग्लिश सीखकर इंग्लिश लैंग्वेज में ही इंग्लिश लोगों की धज्जियां उड़ाते थे। आइलैंड पर रहते हुए कैलिबन मिलता है एक और वाइट मैन से, जिसका नाम था ट्रिंकुलो। ये जब शिपरैक होता है ना, जब जहाज डूब जाता है तो कई सारे लोग यहाँ पर इस आइलैंड पर आते हैं। कैलिबन ट्रिंकुलो से मिलता है, ट्रिंकुलो उसको बोलता है कि मुझे प्रॉस्पेरो से आज़ाद करवा दो, मुझे प्रॉस्पेरो से आज़ाद करवा दो, मैं तुम्हें बदले में इस आइलैंड की रॉ मटेरियल्स दूंगा, मिनरल्स दूंगा जो तुम्हारे लिए बहुत काम के होंगे, बहुत कुछ दूंगा, मुझे आज़ाद करवा दो। ट्रिंकुलो का दोस्त बन जाता है कैलिबन। लेकिन दोस्तों ये जो कैलिबन कर रहा है ना, इसको कैलिबन कॉम्प्लेक्स बोला जाता है। ऐसे कैसे, मैं आपको समझाता हूं। देखो, तुम एक कॉलोनाइजर से आज़ाद होने की कोशिश कर रहे हो, लेकिन तुम दूसरे कॉलोनाइजर की हेल्प ले रहे हो, क्योंकि ये ट्रिंकुलो कोई तुम्हारा आदमी तो है नहीं, कोई अलग तो है नहीं, ये भी बाहर से आया है, ये भी वाइट मैन है। जैसे मान लो ब्रिटिशर्स ने हमें गुलाम बना रखा है और हम बाहर जा रहे हैं जर्मनी से हेल्प लेने के लिए कि जर्मनी आओ हमको आज़ाद करवाओ, तो इसको हम कहेंगे कैलिबन कॉम्प्लेक्स, क्योंकि जर्मनी भी तो उस टाइम पर पूरी दुनिया को कॉलोनी बनाने में लगा हुआ था ना, ये भी है तो यूरोपियन ही ना। ये अगर तुम्हें उससे आज़ाद करवा देगा तो तुम्हें अपना गुलाम बना लेगा। ये ट्रिंकुलो क्या करता है, उसे देखता है, कैलिबन को ढंग से देखता है ऊपर से नीचे तक, फिर सोचता है कि अगर मैं इस मॉन्स्टर को इंग्लैंड ले जाऊं तो इंग्लैंड में खेल दिखाने के लिए, जैसे चिड़ियाघर में जानवर देखने के लिए लोग पैसे देते हैं ना, वैसे ही इसको देखने के लिए लोग पैसे देंगे। इंग्लैंड में जहां एक भिखारी को लोग एक पैसा नहीं देते, अच्छे काम के लिए एक पैसा नहीं देते, वहां इस डेड इंडियन को देखने के लिए दस पैसे देंगे लोग, पैसा फेंकेंगे। स्लेवरी इस प्ले के अंदर दो टाइप की है। एक कैलिबन की स्लेवरी है जो आज़ाद होना चाहता है, डेस्परेटली वो बहुत नफरत करता है इससे, प्रॉस्पेरो से, वो आज़ाद होना चाहता है। आप देखना, ये था कैनिबल, ठीक है। एक और स्पिरिट है एरियल, अगर आपने ये प्ले की समरी पढ़ी हो तो एक एरियल नाम की स्पिरिट है, वो भी इसकी गुलाम है प्रॉस्पेरो की, लेकिन फिर भी वो आज़ाद नहीं होना चाहिए। एरियल तो खुशी खुशी इसके लिए स्लेव बनकर काम करने को तैयार थी और वो करती भी थी, क्योंकि प्रॉस्पेरो ने उसे फ्री करवाया था साइकोरेक्स। दो टाइप की स्लेवरी है, एक जो गुलाम बनकर खुश है और एक वो जो गुलाम बनकर खुश नहीं है, वो आज़ाद होना चाहता है, वो है कैनिबल, जो ये समझता है कि पहले मेरी माँ यहाँ पर राज करती थी तो ये आइलैंड मेरा है।
तो अब जब आपने ये वीडियो खत्म कर ली है और आपने Tempest को इतना अच्छे से एनालाइज कर लिया है, तो मैं उम्मीद करता हूं आपको Tempest का एक और साइड देखने को मिला होगा। जो बच्चे अभी तक इस वीडियो को नहीं समझ सके वो पहले जाकर Tempest को पढ़ें, उसकी समरी पढ़ें, तब जाकर के ये वीडियो देखें, बहुत अच्छे से समझ में आएगा। चलिए मिलता हूं नेक्स्ट वीडियो में। आज की इस वीडियो में बस इतना ही।